मैं अगले पाँच सालों में अशोक डक साहब बतौर चेयरमैन एपीएमसी को किस तरह की पहचान देना चाहते हैं?
एशिया की सबसे बड़ी मंडी एपीएमसी को कहा जाता है। हम शरद चंद्र जी पवार साहब के नेतृत्व में देश की सबसे बड़ी इंटरनेशनल बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
क्या ये वाकई राज्य सरकार इस तरह की तैयारी में है कि नवी मुंबई से एपीएमसी की मंडियाँ शिफ्ट होंगी?
ऐसा कोई सुझाव अभी तक यहाँ आया नहीं, ना महाराष्ट्र सरकार ने दिया है, ना एपी एपीएमसी में कुछ है, ये खाली र्यूमर्स है।
दोस्तों नमस्कार, टीवी इंडिया के खास कार्यक्रम फेस टू फेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वक्त हमारे साथ एशिया के सबसे बड़ी बाजार मंडी नवी मुंबई एपीएमसी के चेयरमैन अशोक डक साहब मौजूद हैं। सबसे पहले सर सवाल ये पूछना चाहेंगे, जब आपका जब आप चेयरमैन बने थे उस वक्त कुछ आपने संकल्प लिया था एपीएमसी के लिए, अभी कहाँ तक वो संकल्प पूरा हुआ है?
करीबन तेरह महीने पहले हमने, हमारे इस पूरे बॉडी ने यहाँ चार्ज लिया और तभी हमने ये चालीस साल पैंतालीस साल पुरानी मंडी को रीडेवलपमेंट कैसा कर सकते हैं, इसके अलग अलग प्लान बनाना पहले हमने चालू किया है। और सबसे पहले कांदा दा बटाटा मार्केट जहाँ अपन बैठे हैं, इसका करीब करीब रीडेवलपमेंट का प्रोजेक्ट करीब करीब फाइनलाइज होने जा रहा है अभी।
एक सबसे बड़ा जो इस वक्त मुद्दा चला है एपीएमसी के नियमन को लेकर, आपको लगता है जिस तरह से मोदी सरकार दावा करती है कि इससे किसानों को फायदा होगा और किसी का नुकसान नहीं होगा, बतौर चेयरमैन आपको क्या लग रहा है एपीएमसी नियमन का कितना फायदा कितना नुकसान हो रहा है?
ऐसी एपीएमसी जो नियमन नए लागू करने जा रही है केंद्र सरकार, इससे पूरा किसानों का इसमें बहुत भारी नुकसान होगा। जो इस तरीके से कि आज कोई कहीं भी यहाँ कुछ फ्रॉड होता है व्यापारियों से या किसान के कोई पैसे रोकता है, तो हम उसको उसका पैसा, किसान का पैसा उस जो गाला धारक रहता है, वो शॉप ओनर रहता है, उसको शॉप सील करके उसका ऑक्शन करके बैंक से पहले उस किसान का पैसा देते हैं। जब ये नियमन मुक्त हो जाएगा तो किसान का कोई वाली नहीं रहेगा कि उसने अगर कि कोई व्यापारी ने उसका माल लेके जाए, उसके पैसा वापस आने की कोई गारंटर नहीं रहेगा बीच में।
तो इसका मतलब है कि जो मोदी सरकार कह रही है कि किसानों को इससे बड़ा फायदा होने वाला है क्योंकि डायरेक्ट मार्केट मार्केट वो कर सकता है, डायरेक्ट बेच सकता है, उसको ज़्यादा फायदा मिलेगा, तो ये ये इसका मतलब है कि ये कहीं ना कहीं एक तरह का छलावा है, आपको लगता है?
यस यस, बिल्कुल सही है। ये किसानों के एकदम अपोजिट है। यहाँ किसानों को कोई सुरक्षा नहीं है उसके धान्य के बारे में। अगर एपीएमसी मार्केट में अगर एक किसान आता है तो उसको चॉइस रहता है, यहाँ सौ सैकड़ों यहाँ व्यापारी यहाँ बैठे उसका माल खरीदने। उस नियमन मुक्त होने के बाद कोई एक से ही उसको व्यवहार करना पड़ेगा, पैसे की कोई गारंटी नहीं होगी। इसलिए एपीएमसी को नियमन मुक्त करना के खिलाफ ये सब किसानों के खिलाफ ये ऐसा मैं कहता हूँ।
एपीएमसी की जो मंडियां आई थी मुंबई से, उसको 14 साल लग गए थे नवी मुंबई में आने में। अब एक ऐसी खबर चल रही है कि एपीएमसी की मंडियों को फिर से यहाँ से शिफ्ट करके रायगढ़ में शिफ्ट करने की तैयारी है और यहाँ के जो सीनियर लीडर हैं गणेश नाइक ने ये मुद्दा खासकर उठाया है। क्या ये वाकई राज्य सरकार इस तरह की तैयारी में है कि नवी मुंबई से एपीएमसी की मंडियां शिफ्ट होंगी?
ऐसा कोई सुझाव अभी तक यहाँ आया नहीं, ना महाराष्ट्र सरकार ने दिया है, ना एपी एपीएमसी में कुछ है। ये खाली र्यूमर्स है, अफवाहें, इसमें कुछ तथ्य नहीं है। क्योंकि यहाँ अगर भले ये पुरानी मंडी रीडेवलपमेंट को आई है, शिफ्टिंग में के लिए कोई प्रस्ताव सुझाव आज तक यहाँ नहीं है। रीडेवलपमेंट करने के बारे में हम ज़रूर सोच रहे हैं। अभी मैंने आपको जैसे बताया कि कांदा बटाटे का करीब करीब रीडेवलपमेंट का प्लान फाइनलाइज होते आ गया है। बाकी भी चारों मार्केट में फिर वो फ्रूट्स मार्केट होगा या मसाला मार्केट, दाना मार्केट होगा, ये सभी मार्केट को रीडेवलप करने के बारे में हम सोच रहे हैं। इसलिए यहाँ शिफ्टिंग का कोई सवाल ही नहीं आता है।
आ, सर, ऐसा एक बिल्डर के हवाले से जो उन्होंने संकेत दिया कि राज्य सरकार कोई ना कोई छुपा एजेंडा चला रही है, तो क्या वाकई कुछ छुपा एजेंडा चल रहा है कि बिल्डरों को या कारपोरेट घरानों को ये बे, बेशकीमती जो ज़मीन है देने की कुछ साजिश चल रही है? इसमें कितनी सच्चाई आपको लगती
ऐसे ही ही यहाँ कोई सुझाव गवर्नमेंट से हाँ इधर हमारे की तरफ नहीं आया है, ना ही हमारे कोई बोर्ड मीटिंग में इसके बारे में चर्चा हुई। ये खाली अफवाह र्यूमर्स है, इसमें कोई तथ्य नहीं है।
है? जब पिछली सरकार में चंद्रकांत पाटिल जब यहाँ पर आए थे, उन्होंने कहा था कि नवी मुंबई एपीएमसी को इंटरनेशनल हब के तौर पर डेवलप करना है। कब तक ये इंटरनेशनल हब के तौर पर ये मार्केट जो है डेवलप होगा? आपको लगता है क्या चुनौतियां हैं इसके रास्ते में?
इसमें ज़रूर हमारे नेता आदरणीय पवार साहब, शरद चंद्र जी पवार साहब, शशिकांत शिंदे साहब, इनके नेतृत्व में हम ज़रूर ये अच्छा इंटरनेशनल मार्केट करने की पूरी तरह यहाँ कोशिश कर रहे हैं। उसी तरीके से हम अलग अलग पाँच पाँच जो पांच मार्केट है उसको अलग अलग आर्किटेक्ट हो चाहे या कुछ रीडेवलपमेंट के बारे में कहा जाए तो जो अच्छे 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 मार्केट है। अभी कोरोना की वजह से हम कहीं जा नहीं जा नहीं सके। हमारा तो इरादा है कि मेलबर्न हो, सिंगापुर हो, दुबई हो, हम वहाँ जाकर वो मार्केट कैसे किस तरह काम करते हैं और उस वो कैसे डेवलप है बनाए उन्होंने, डेवलपमेंट कैसे की है, वैसी डेवलपमेंट एपीएमसी मुंबई मार्केट भी हो जाए और एक इंटरनेशनल मार्केट जल्द से जल्द यहाँ होनी चाहिए। ये हमारे सब नेताओं की धारणा भी है और उनके आदेश के आदेश को मानकर हम भी रीडेवलपमेंट की ओर कदम बढ़ा रहे हैं।
सर आखिरी दो सवाल, आपका क्या विजन है एपीएमसी को लेकर अगले पाँच सालों में कि किस तरह से एपीएमसी हो, चुनौतियां आपको क्या नजर आ रही हैं, क्या सबसे बड़ी दिक्कत है जो एपीएमसी इतने लंबे समय से तकरीबन 40-45 साल से जिस तरह से डेवलप होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई?
ये बीच में क्या है, एक आठ नौ साल यहाँ प्रशासक रहा, यहाँ इलेक्टेड बॉडी नहीं थी। अभी एक तेरह चौदह महीने से हम यहाँ काम कर रहे हैं और यहाँ काम करते हुए जो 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 दिक्कतें यहाँ आ रही है, क्योंकि अभी यहाँ पार्किंग का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, ये बिल्डिंग्स बहुत यहाँ की पुरानी हो चुकी है, कई बिल्डिंग को महानगर पालिका ने अति धोखादायक बताया है, इसलिए यहाँ रीडेवलपमेंट होना बहुत ज़रूरी है। और इतना बड़ी जगह एक सौ तिहत्तर एकड़ जगह, हार्ट ऑफ द सिटी, और एक अच्छे इंटरनेशनल मार्केट बनने के लिए बहुत बड़ा स्कोप यहाँ है। तो इस तरीके से इंटरनेशनल मार्केट कैसा बने, अभी जो बोर्ड हमारा संचालक मंडल है, ये सबका वही कहना है कि हम हैं जब तक यहाँ ये चार, अभी एक साल हो गए हमको, अभी चार साल में पूरा यहाँ का नया रीडेवलप्ड इंटरनेशनल मार्केट हो, ऐसा हमारे सभी बोर्ड का मानस यहाँ है।
एक इनाम प्रणाली यहाँ पर शुरू की गई थी लेकिन वो सिर्फ दिखावा बनकर रह गई है, आपको क्या कारण लग रहा है कि सफलता इसमें क्यों नहीं मिल पा रही?
इनाम ये प्रणाली यहाँ ज़रूर यहाँ सब एपीएमसी को लागू की गई है, जो 320 एपीएमसी महाराष्ट्र में है, मगर इसका ज़्यादातर यहाँ जहाँ ग्रामीण भाग में डायरेक्ट किसान से व्यवहार होता है, यहाँ किसान प्लस व्यापारियों का ज़्यादा है। जहाँ किसानों का व्यवहार ज़्यादा है जिस एपीएमसी में, वहाँ इनाम का ज़्यादा फ़ायदा होता है। यहाँ किसान 50% ही आना जाना होता है, यहाँ ज़्यादा वहाँ उधर के व्यापारी ही यहाँ आते हैं, तो किसान प्लस व्यापार, इसलिए थोड़ा रिस्पांस देहातों में ग्रामीण भाग में जैसा एपीएमसी के वहाँ उतना रिस्पांस यहाँ नहीं मिलता है वो इनाम का।
आ, सर एक सुरक्षा का मामला हमेशा एपीएमसीओ में, एपीएमसी की मंडियों में रहा है, आप इसे कैसे टैकल करना चाहते हैं और जो अव्यवहारिक लोग या जो अवांछित लोग मार्केट में इस वक्त हैं उनको लेकर बहुत सारे सवाल पैदा होते रहे हैं, इसे आप कैसे हैंडल कर रहे हैं?
समय समय पर हम हमारे एपीएमसी में जहाँ जब भी कंप्लेन आती है उस पर तुरंत हम एक्शन लेते हैं और लेते रहेंगे। कुछ बातें जब से हमारा ये बोर्ड अस्तित्व में आया है, करीब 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 दो ढाई करोड़ रुपए हमने किसानों का रुका हुआ पेमेंट आप जो बोल रहे हैं कि उन्होंने उनकी शॉप बंद कर दी, तो हमने सील कर कर उसका एक्शन कर कर ऐसे किसानों को पैसे देने का। और जहाँ जहाँ भी कहीं ऐसा आप जो बोले हैं कि सुरक्षा का, तो सुरक्षा पे हमारी कड़ी नज़र रहती है कि कहीं भी कंप्लेन आए तुरंत हम उस पर एक्शन लेते हैं और वो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं।
आखिरी सवाल सर, मैं अगले पाँच सालों में अशोक डक साहब बतौर चेयरमैन एपीएमसी को क्या, किस तरह की पहचान देना चाहते
अभी आपने बताया कि एशिया की सबसे बड़ी मंडी एपीएमसी को कहा जाता है। हम शरद चंद्र जी पवार साहब के नेतृत्व में देश की सबसे बड़ी इंटरनेशनल बनाने की कोशिश यहाँ करने का हम कोशिश कर रहे हैं।
हैं? सर बहुत बहुत थैंक यू, आपने मेरे तमाम सवालों का जवाब दिया। जैसा कि आप सुन रहे थे दुनिया की सबसे बड़ी बाजार मंडी एपीएमसी नवी मुंबई और आप उसके चेयरमैन अशोक डक साहब को सुन रहे थे। हम उम्मीद करते हैं कि जो आपने संकल्प लिया है, जो आपने उसका विजन तैयार किया है, निश्चित तौर पर नवी मुंबई की एपीएमसी इंटरनेशनल हब बनने में सफल रहेगी। कैमरामैन रविश चंद्र के साथ मैं सुधीर शर्मा, tv1india, Navi Mumbai. Latest updates और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।